Good morning all of you. नई सोच नई दिशा में आपका एक बार फिर से स्वागत है। तो आज हम डिस्कस करेंगे हिमाचल सामान्य ज्ञान की 300 प्रश्न की टेस्ट सीरीज चली है 9 अगस्त तक। भाग इसका ये 15 14 भाग इसके बना चुका हूँ। अगर किसी भी पर्सन ने वो नहीं देखे हैं तो आप प्लेलिस्ट में जाके उसे देख सकते हैं। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन करवाए जा रहे हैं आने वाले हिमाचल एग्जाम के लिए। जो नए वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाले हर वीडियो की अपडेट समय समय पर मिलती रहे। तो प्लीज़ वीडियो को अंत तक देखें, स्किप ना करें। तो चलते हैं आज के पहले क्वेश्चन की तरफ। ये रहा पहला क्वेश्चन। 1906 ईस्वी में मंडी के किस राजा ने दरबार हॉल बनाया था? चार ऑप्शन आपके पास हैं। 1906 ईस्वी में मंडी के किस राजा ने दरबार हॉल बनवाया था? चार ऑप्शन आपके पास हैं। वीडियो को अंत तक देखें, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन करवाए जा रहे हैं। बहुत ही जल्द आपकी टेस्ट सीरीज खत्म होने वाली, 209 क्वेश्चन नंबर चल पड़ा है, तो आप देख सकते हैं। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन बनाए जा रहे हैं आने वाले हिमाचल एग्जाम के लिए। जैसे 300 प्रश्न की टेस्ट सीरीज खत्म होगी तो ऑनलाइन टेस्ट का लिंक आपको ग्रुप डिस्क्रिप्शन में दिया जाएगा, साइट में दिया जाएगा और जो आपका यूट्यूब चैनल है उसके डिस्क्रिप्शन में भी दिया जाएगा। तो प्लीज़ वीडियो को अंत तक देखें और जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। 1906 ईस्वी में मंडी के किस राजा ने दरबार हॉल बनाया था? तो ए ऑप्शन राइट, उनका नाम था भवानी सेन ने। 1906 ईस्वी में मंडी का के किस राजा ने दरबार हॉल बनाया था? उस राजा का नाम था भवानी सेन। 1906 ईस्वी में बनवाया था। मंडी राज्य की स्थापना किस शताब्दी में हुई थी? ऑप्शन को ध्यान से देखें, क्वेश्चन को भी ध्यान से देखें और जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। मंडी राज्य की स्थापना किस शताब्दी में हुई थी? जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। चार ऑप्शन आपके पास है। मंडी राज्य की स्थापना किस शताब्दी में हुई थी? तो इसका राइट आंसर होगा चौदहवीं शताब्दी में मंडी राज्य की स्थापना हुई थी। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन। उन्नीस सौ चौवन में कौन सा जिला हिमाचल का पांचवा जिला बना था? ऑप्शन को ध्यान से देखें, मंडी, सिरमौर, सोलन, बिलासपुर। चार ऑप्शन आपके पास हैं, जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। 1954 में कौन सा जिला हिमाचल का पांचवा जिला बना था? मंडी, सिरमौर, सोलन, बिलासपुर। तो D option is right, Bilaspur 1954 में हिमाचल प्रदेश का पांचवा जिला बना था। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन। बिलासपुर रियासत पर किस वंश का शासन था? जो बिलासपुर रियासत थी उस पर किस वंश का शासन था? चार ऑप्शन आपके पास हैं, जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं।
बिलासपुर रियासत। तो B option right, Chandel Rajput Bilaspur रियासत पर इस वंश का शासक था। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की शिमला शाखा की शुरुआत किस वर्ष हुई थी? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की शिमला शाखा की शुरुआत किस वर्ष में हुई थी? तो चार ऑप्शन आपके पास हैं, ध्यान से इसका राइट आंसर बताएं। तो सी ऑप्शन राइट, 1921 ईस्वी में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की शिमला शाखा की शुरुआत हुई थी। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, हिमाचल प्रदेश अधीनस्थ सेवाएं चयन बोर्ड हमीरपुर के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? देखते हैं सबसे पहले कौन इसका राइट आंसर बता पाता है। हिमाचल प्रदेश अधीनस्थ सेवाएं चयन बोर्ड हमीरपुर के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो इसका राइट आंसर होगा C K Malhotra. C option is right, C K Malhotra Himachal Pradesh के अधीनस्थ सेवाएं चयन बोर्ड जो कि आपकी हमीरपुर बोर्ड में उसके अध्यक्ष थे के सी मल्होत्रा। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, हिमाचल प्रदेश अधीनस्थ सेवाएं चयन बोर्ड की स्थापना कब की गई थी? जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। हिमाचल प्रदेश अधीनस्थ सेवाएं चयन बोर्ड की स्थापना कब की गई थी? तो इसका राइट आंसर होगा डी ऑप्शन राइट, 1998 में हिमाचल प्रदेश में अधीनस्थ सेवाएं चयन बोर्ड की स्थापना की गई थी। हिमाचल प्रदेश उच्च न्यायालय की स्थापना कब हुई थी? चार ऑप्शन आपके पास हैं, जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। हिमाचल प्रदेश उच्च न्यायालय की स्थापना कब हुई थी? जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। तो इसकी स्थापना हुई थी 1971 में 25 जनवरी 1971 को हिमाचल प्रदेश उच्च न्यायालय की स्थापना हुई थी। 25 जनवरी 1971 को हिमाचल प्रदेश में उच्च न्यायालय की स्थापना हुई थी। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, 1966 तक हिमाचल प्रदेश में कितने जिले थे? 1966 तक हिमाचल प्रदेश में कितने जिले थे? इस तरह के क्वेश्चन आपके हर एग्जाम में पूछे जाएंगे, तो हर वीडियो को ध्यान से देखें, स्किप ना करें। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ शेयर जरूर करें। इसका राइट आंसर होगा 10 जिले थे। 1966 तक हिमाचल प्रदेश में जिलों की संख्या 10 हो चुकी थी। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, हिमालयन बॉर्डरलैंड के पुस्तक के लेखक कौन है? देखते हैं सबसे पहले कौन इसका राइट आंसर बता पाता है। हिमालयन बॉर्डरलैंड पुस्तक के लेखक कौन है?
हिमालयन बॉर्डरलैंड पुस्तक के लेखक कौन है? तब तक मैं आपको बता दूं, जो ई जे के बक थे उन्होंने कौन सी पुस्तक लिखी थी? शिमला अतीत और वर्तमान पुस्तक लिखी थी ई जी बक ने, अतीत और वर्तमान। इस पुस्तक लिखे थे ई जी बक, उन्होंने शिमला के अतीत और वर्तमान के बारे में एक पुस्तक लिखी थी। अगर बात करें एम एस ठाकुर, तो एम एस ठाकुर के द्वारा कौन सी पुस्तक लिखी गई थी? वैदिक आर्य और हिमाचल। अगली बात करें अक्षर सिंह, तो अक्षर सिंह के द्वारा कौन सी पुस्तक लिखी गई थी? अगर किसी को पता है तो प्लीज बताएं। अक्षर सिंह के द्वारा कौन सी पुस्तक लिखी गई थी? तो उनके द्वारा लिखी गई थी बिलासपुर की कहानी। इनके द्वारा ये पुस्तक लिखी गई थी, बिलासपुर की कहानी। तो हिमालयन बॉर्डरलैंड पुस्तक के लेखक कौन है? तो A option is right, Ram Rahul. ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन। प्रसिद्ध लोक नृत्य ढांगी हिमाचल प्रदेश के किस जिले में किया जाता है? जो ढांगी लोकप्रिय नृत्य है वो हिमाचल प्रदेश के किस जिले में किया जाता है? तो ऐसे क्वेश्चन आपके एग्जाम में बनेंगे, तो वीडियो को ध्यान से देखें और अंत तक देखें। प्रसिद्ध लोकप्रिय नृत्य ढांगी हिमाचल प्रदेश के किस जिले में किया जाता है? शिमला, कुल्लू, चंबा, सिरमौर। तब तक मैं आपको बता दूं, किस नदी का संबंध भगवान सूर्य से है? किस नदी का संबंध भगवान सूर्य से है? अगर किसी को पता तो बताएं। किस नदी का पौराणिक संबंध भगवान सूर्य से है? तो उस नदी का नाम है कालिंदी। तो इस तरह क्वेश्चन भी आपको टिप्स पे याद होने चाहिए। अगर इसके बारे में कुछ और बात करें तो कालिंदी हिमाचल प्रदेश की सबसे छोटी रिवर है। हिमाचल प्रदेश की सबसे छोटी रिवर है। इस तरह क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। पौराणिक संबंध में इसका भगवान सूर्य से संबंध था कालिंदी का। तो इस तरह क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में बनेंगे, तो प्लीज़ वीडियो को अंत तक देखें, स्किप ना करें। तो प्रसिद्ध लोकप्रिय नृत्य ढांगी हिमाचल प्रदेश के किस जिले का प्रसिद्ध लोकप्रिय नृत्य है? तो ये आपके चंबा का, सी ऑप्शन राइट, ढांगी चंबा का लोकप्रिय नृत्य है। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन। डेपक लोकप्रिय नृत्य हिमाचल प्रदेश के किस जिले में किया जाता है? देखते हैं सबसे पहले कौन इसका राइट आंसर बता पाता है। और आप मुझे ये बताएं, जो कालिंदी है वो हिमाचल प्रदेश से कहाँ से निकलती है? ये ताजेवाला बांध से निकलकर हिमाचल को छोड़कर हरियाणा में प्रवेश करती है।
और इसकी सहायक नदी कौन सी है, इसके बारे में हम पहले विस्तार से चर्चा कर चुके हैं, तो आपकी रिवीजन करवा देता हूँ। टोंस इसकी सहायक है और ये उत्तराखंड के मध्य एक प्राकृतिक सीमा भी बनाती है। इस तरह के क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में बनेंगे, तो वीडियो को ध्यान से देखें, स्किप ना करें। तो डेपक लोकप्रिय नृत्य हिमाचल प्रदेश के किस जिले में किया जाता है? पहले तो आप लोकप्रिय नृत्य का नाम याद रखें, डेपक। तो ये किया जाता है आपके चंबा जिले में। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, आंध्रा जल विद्युत परियोजना हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? देखते हैं सबसे पहले कौन इसका राइट आंसर बता पाता है, जल्दी से बताएं। आंध्रा जल विद्युत परियोजना हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो ये आपके शिमला जिले में स्थित है। अगर आपको एग्जाम में पूछा जाए कि जो आंध्रा जल विद्युत परियोजना वो हिमाचल प्रदेश के कौन सी नदी पे बनी है, तो ये बनी है पब्बर। इस तरह के क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे, तो वीडियो को ध्यान से देखें। अगर इसकी मेगावाट क्षमता पूछी जाए तो सोलह पॉइंट पचानवे मेगावाट इसकी क्षमता है। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, धांबरी सुंधा परियोजना हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? योजनाओं का नाम भी आप याद रखें। धांबरी सुंधा परियोजना हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? शिमला, कुल्लू, चंबा, सिरमौर। ध्यान से इसका राइट आंसर बताएं। अगर इसकी मेगावाट क्षमता पूछी जाए तो 70। और कौन सी नदी पे ये बनी है? ये बनी है यमुना। धांबरी सुंधा परियोजना हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? शिमला, कुल्लू, चंबा, सिरमौर। तो इसका राइट आंसर होगा शिमला। तो पिछले कल हमने किन्नौर जिले में कितनी विद्युत परियोजना है उसके बारे में विस्तार से चर्चा की थी। उससे पिछले कल हमने की थी लाहौल स्पीति में कितनी विद्युत परियोजना है, और आज हमने शिमला के जितनी भी आपके विद्युत परियोजना है वो इस चैनल के माध्यम से डिस्कस की हैं। अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर दें ताकि आने वाले हर वीडियो की अपडेट आपको समय समय पर मिलती रहे। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।